Hello student, welcome back to your channel that is Exam Adda, a one-stop solution for all your career confusions. Yes dear student, इस चैनल पे हर बार एक नई करियर वीडियो, एक नए करियर ऑप्शन के साथ हम हाजिर होते हैं और हमारी चल रही है Ayush career series. Ayush career series में हमने आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, यूनानी, नेचुरोपैथी ये सब डिस्कस कर लिया है और आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? Siddha medical system. Yes dear student, Siddha भी इंडियन मेडिकल सिस्टम का बहुत पुराना पार्ट है, ट्रेडिशनल सिस्टम है, इसीलिए इसे आयुष में क्लब किया गया है। And minded homeopathy Indian traditional system नहीं है, बाहर से है, बट इंडियन कल्चर में इनकॉर्पोरेटेड है, सो हम इसे आयुष में पढ़ते हैं। तो right now we are talking about Siddha. तो सिद्धा के बारे में और जानते हैं क्या बेसिक फिलोसफी है, कहाँ से ओरिजिनेट होता है। Yes dear student, Siddha medical system आपके south India region that is specifically से तमिलनाडु से ओरिजिनेट होता है, इसलिए वहाँ का कल्चर, वहाँ की लैंग्वेज, वहाँ का तौर तरीके सब कुछ इस सिस्टम में इनकॉर्पोरेटेड है। तो सिद्धा जो हम बोलते हैं, सिद्धि वर्ड तमिल वर्ड से यूज है, जिसका मतलब है अचीवमेंट और getting perfection of your health. और ये सिद्धा क्या है, एक होलिस्टिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन है, मतलब ये आपकी बीमारी को ही ठीक नहीं करता, आपकी सारी चीज़ों को कंसिडरेशन में लेता है, आपकी एज क्या है, आपके मेल या फीमेल हैं, आपका मेंटल सिस्टम क्या है, एनवायरमेंटल कंडीशन क्या है, even the time of your birth, नक्षत्र, वो सब चीज़ें भी कैलकुलेट की जाती हैं। इसलिए एक इंडिविजुअलिस्टिक मेडिसिन बनाई जाती है स्पेशली आपके लिए। और जब हम सिद्धा मेडिकल सिस्टम में बोलते हैं तो ये ओरिजिन अगर हम बैक स्टोरी ट्रेस करें ना, तो कहते हैं कि लॉर्ड शिवा ने ये सिद्धा का ज्ञान अपनी वाइफ पार्वती जी को दिया था, जिन्होंने नंदी को दिया, नंदी से ये सिद्धर्स में मतलब 18 जो सिद्ध महर्षि थे उनको गया। फिर उन्होंने गुरु शिष्य परंपरा के तौर पे मौखिक रूप से मतलब ओरली अपने नेक्स्ट जनरेशन टू जनरेशन फैलता गया और बाद में ये किताबों में छपा और ये इंडिया ट्रेडिशन का पार्ट बन चुका है। इसलिए आयुष डिपार्टमेंट ने इसे प्रॉपरली रिकॉग्नाइज किया, इसमें प्रॉपर कोर्सेज चलते हैं और ये लीगल है। तो बात करते हैं ये सिद्धा मेडिकल सिस्टम जो है, क्या इसमें बेसिक कंसेप्ट क्या यूज होता है। देखिए जब हम बात करते हैं इसमें तो ये कहते हैं कि ह्यूमन बॉडी जो है उसको परफेक्शन अचीव करना है, मतलब कुछ जो है अगर डिसबैलेंस हो जाएगा like every other system we have talken about, तो उस हिसाब से जैसे जो डिसबैलेंस क्या होगा, जैसे इसमें ह्यूमर्स हैं, तीन ह्यूमर्स हैं, सेवन बेसिक टिश्यूज हैं और वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं, इनका जब तक इक्विलिब्रियम रहेगा आप हेल्दी रहेंगे। जैसे ही डिसबैलेंस होगा तो आप डिसऑर्डर हो जाएंगे, आप डिजीज फ्री करेंगे। तो these are things taken in consideration when we talking about basic principles. Plus Siddha में एक कंसेप्ट है, चाहे वो ह्यूमन बॉडी हो, चाहे आपकी ड्रग्स हो, चाहे आपका खाना हो, ये सब यूनिवर्स का पार्ट है, ये सब अपने में ही एक यूनिवर्स है। सो, इन सब का जो बेसिक एलिमेंट्स होते हैं यूनिवर्स के, वो धरती, अग्नि, जल, आकाश वाली चीज़ें, वो सब इनके अंदर कंपोज हैं। ये सारे इनके बेसिक प्रिंसिपल्स रहते हैं।
Let's talk about the medicine. So Siddha में मेडिसिन ज़्यादातर मेटल और मिनरल से बनाई जाती हैं और इसमें एक जैसे हमने कहा ना, अब ये ट्रेडिशनल पार्ट है तो वहाँ के कल्चर का भी कुछ इसमें इन्फ्लुएंस आएगा। उसी तरह हमने जैसे कहा इसमें स्टोरी कुछ रिलीजियस स्टोरी भी है, स्पिरिचुअल भी है, तो नक्षत्र को भी ये देखते हैं, आपकी मेडिसिन देखते हैं। उसी तरह से ये सैल्वेशन ऑफ लाइफ की थ्योरी को भी देखते हैं। मतलब अगर आप मेडिटेशंस करेंगे, आप मेडिसिन लेंगे तो आपको, आपको मुक्ति मिलेगी, आपको हेल्थ मिलेगी, आपको परम प्राप्ति होगी। तो ये थोड़ा स्पिरिचुअल साइड भी इन्वॉल्व करता है because it is a traditional medical system, modern medical system नहीं है। और हम अगर देखें तो इसका यूजफुल यूजुअली सारी मेडिसिन में होता है, स्पेशली क्रॉनिक डिजीजेज में, हाँ, बट इमरजेंसी यूज में रिस्ट्रिक्शंस रहता है सिद्धा मेडिकल सिस्टम में। अब बात करते हैं how to be a Siddha doctor. तो किस तरह से हम सिद्धा मेडिकल प्रैक्टिशनर बन सकते हैं। तो हमने कहा जैसे आयुष डिपार्टमेंट से प्रॉपरली लीगलाइज किया हुआ है तो प्रॉपर अंडर ग्रेजुएट डिग्री भी मिलती है, that is B S M S, bachelors of Siddha medicine and surgery. अब कैसे बने B S M S doctor, तो चलिए जानते हैं। देखिए इसमें आपको एंट्रेंस एग्जाम वही नीट यूजी वाला देना होगा, फिर अपने कॉलेज में जाके अप्लाई करना होगा। और क्या इसका ड्यूरेशन होगा, साढ़े पाँच साल, like any other Ayush course साढ़े चार साल पढ़ाई होगी और एक साल इंटर्नशिप होगी। Now let's talk about fees structure. देखिए फीस वही है, अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में जाते हैं तो दस हज़ार के अंदर अंदर आपका पूरा कोर्स निपट सकता है, और अगर आप प्राइवेट कॉलेज में जाते हैं तो एक से दो लाख के बीच में आपकी एजुकेशन पूरी होती है। और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट कॉलेजेस हैं, देखिए हमने कहा because it is a regional system from South India, वो भी तमिलनाडु और केरला की तरफ थोड़ा, तो कॉलेजेस भी जो कंसंट्रेशन ऑफ सिद्धा कॉलेजेस होगा वो आपको तमिलनाडु और केरला में ही मिलेंगे। जैसे कि आपका गवर्नमेंट सिद्धा मेडिकल कॉलेज चेन्नई में है, और आपका doctor M G R medical college भी तमिलनाडु में है, और आपका नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ सिद्धा ये भी तमिलनाडु में है। कुछ और कॉलेजेस हैं जो केरला में भी पाए जाएंगे। तो वही है, it's a regional system, but इसकी लिमिटेशन नहीं है, क्योंकि आपके जो अभी राइट now present condition है, लोग अवेयर हो रहे हैं, ऑल्टरनेटिव मेडिसिन की तरफ जा रहे हैं, लाइक अदर आयुष कोर्सेज, तो लोग इको फ्रेंडली हर्बल और साइड इफेक्ट फ्री मेडिकल्स और बिल्कुल नए लाइफस्टाइल जो बहुत ही हेल्दी रहे उसकी तरफ जा रहे हैं, तो इन सिस्टम्स का स्कोप बढ़ जाता है। तो let's talk about what are the scopes of being a Siddha doctor. देखिए आपने कर लिया आपका बी एस एम एस, आप ग्रेजुएट हो सकते हैं तो आप प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकते हैं एज यूजुअल, या फिर किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं। कई रिहैबिलिटेशन सेंटर्स होते हैं, कई थेरेपी सेंटर्स होते हैं जहाँ मेडिसिन के साथ आप सिद्धा प्रैक्टिशनर एवं हीलर वहाँ बन सकते हैं, राइट। और उसके बाद आप जैसे आयुष के डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में हमने देखा, वो पढ़ाने के साथ उस ट्रेडिशन मेडिकल सिस्टम की मेडिसिन क्या होती है उन्हें बनाना तक सिखाते हैं, तो आप फार्मासिस्ट भी बन सकते हैं एज अ सिद्धा फार्मासिस्ट।
फिर अगर आप स्पेशलाइजेशन करना चाहते हैं तो आप बैचलर्स के बाद आप एमडी भी परसू कर सकते हैं। यस डियर स्टूडेंट, सिद्धा में सिक्स मेडिकल फील्ड्स में आप इसमें एमडी कर सकते हैं। और अगर आप सिद्धा में और पढ़ना चाहते हैं तो आप पीएचडी कर सकते हैं। और अगर आप रिसर्च वर्क में जाना चाहते हैं तो रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, Indian Institute of Medical Sciences है आपका, सीएसआईआर है, इन सब में भी सिद्धा में डिफरेंट रिसर्च कंडक्ट की जाती है। डिफरेंट बीमारियों के लिए सिद्धा सिस्टम की तरफ से क्या कॉन्ट्रीब्यूशन हो सकता है, सिद्धा सिस्टम की कौन सी मेडिसिन वर्क कर सकती है, वो सारी रिसर्च की जाती है, वहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ जैसे होता है कि ना एक कॉलेज पे प्रोफेसर की ज़रूरत होती है तो डॉक्टर्स बनते हैं तो उनको भी कॉलेज में पढ़ाने के लिए सिद्धा प्रोफेसर्स भी बन सकते हैं आप। और अगर आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो यस डियर स्टूडेंट, सिद्धा में भी as a medical officer opportunities हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, स्टेट गवर्नमेंट होगी, वो मेडिकल ऑफिसर सिद्धा पोस्ट की भी निकालते हैं, तो वहाँ पर भी आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। इवन अब्रॉड में भी सिद्धा सिस्टम बहुत ही फेमस हो रहा है, वहाँ पे Indian community, even foreign community भी इंडियन सिस्टम के मेडिसिन को अपना रही है, राइट। तो ये सारे स्कोप्स बढ़ते जाते हैं। आयुष डिपार्टमेंट के सारे स्कोप्स बहुत अच्छे हैं, आप उनमें किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो कोई और कमेंट हो, कोई और क्वेरी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तब तक के लिए टेक केयर।